ओके लास्ट टेम हमने functions को पढ़ा था और हमने कहा था functions ऐसे भी होते हैं जो कोई parameter नहीं लेते हैं और functions ऐसे भी होते हैं जो कोई parameter लेते हैं parameter से मतलब ये था कि function को हम और input देते हैं, function उस पर process करता है और हमें वापस कोई output देता है जैसे मैंने login की example दी थी साथ में लिखी भी है कि ये function दो parameter लेगा user number, password और उनकी base पे चेक करके बताएगा कि user सही है, valid है, authentic है या नहीं है तो function का काम यही होता है they take input, they process on that input and they give us output ये function का primary काम है JavaScript मैंने कहा था इसके तीन pillars है एक pillar है इसका array, दूसरा pillar है इसका object तीसरा pillar है इसका function और अगर आप इन तीनों pillars को भी एक pillar में represent करना चाहें, तो वो object है क्योंकि function भी object होता है internally और array भी object होता है internally, तो सबसे बड़ी चीज़ क्या है object है, ठीक है, तो ये सारी बाते आपके जहनों में already होंगी, आज हम थोड़ा सा mix करेंगे, मुझे एक बात बताएं ज़रा, हमने object पढ़ा तो what does object consist of, अगर मैं आप से किसी से पूछो कि object किस चीज़ पर मुश्तमिल होता है, मिसाल के तोर पे मैंने कहा है, मेरे पास person object है, how would we be explaining an object, किसी object को explain करने के लिए किस चीज़ की ज़र्वत होती है इनको क्या कहते है collectively properties, properties simple property कहते हैं तो आगे फिर मैं पूछू property क्या होती है तो फिर बताएं कि name or value यह निए, property name or property value तो what does object consist of properties, very nice एक object के कितनी properties हो सकती है multiple हो सकती है बेशुमार हो सकती है, चीक है so we can't count, but हमें एक particular situation में मिसाल के तरवे आप school में admission ले जाते है तो आपकी क्या सारा data लिया जाता है आपके वालिदेन के भाई कितने हैं, आपके चाचे कितने हैं, आपकी मास्कियां, फूपियां कितनी हैं हलाएं कितनी हैं नहीं न, हलागे वापके attributes ये properties हैं लेकिन उनका तालुक उन से नहीं है लेकिन आप army में जाएंगे, ये apply करें commission में फिर देखें जरा वो दादा, नाना पर नाना और पर दादा तक जाएंगे वापके कभी apply कि ये किसे में वो तीन, आट-दस परचे होते हैं, उनमें सारे information फिल करते हैं तो इसका मतलब यह है कि उनको रिक्वाइड होती है उस domain में दाखला लेने के लिए रिक्वाइड नहीं होती है तो एक object कि कितनी properties हो सकती हैं, ये depend करता है नादरा में जाएंश नाफ़ी करड़ बने, वो भी पूरी history निकालते है exactly, ठीक है, बाराल तो इसका मतलब है कि object consist of properties आज एक चीज़ चेंज कर दूँ object does not only consist of properties कोई भी real time object है, ये सिर्फ properties में मुझतमिल नहीं होता properties दो होती ही होती है, ये तो confirm हो गया इसके अलावा भी क्यों चीज़ होती है मैं अगर किसी बंदे को explain करना चाहूँ किसी बंदे की शख्सियत को, बंदा एक object है ना तो मुझे उसे explain करने के लिए क्या क्या चाहिए होगा एक तो properties चाहिए होगी ना, उसका cut कितना है उसके height कितनी है, उसका name क्या है, उसका father name क्या है, उसका contact क्या है उसकी शख्सियत को explain करने के लिए और क्या चीज़ चाहिए हो सकती उसके behaviors, वो करता क्या है कोई action भी perform करता होगा ना human can walk, human can talk, human can act, human can react तो यह सारे के सारे क्या हैं इसके, actions हैं तो जो human के या किसी भी object के जो actions हैं, उनको हम represent करते हैं किस से, function से यानि object के अंदर दूसरी चीज़ क्या होती है, functions होती है तो functions आपने पहले से पढ़ लिए हैं, separated पढ़ लिए हैं, आप उन functions को अंदर डालते हैं, किस के, object के मैंने क्या कहा था, mix करने को कहा था न, जरब पहला mix करते हैं मैं, let's suppose, यहाँ पर कहता हूँ, परसन है, तो परसन का क्या होगा, name होगा, I'm supposing it's Ali परसन की age होगी, I'm supposing it's 20 परसन की qualification होगी, या यूं समझें के परसन का, ये last name है और इस से पहले, परसन का एक क्या है, first name, और इसमें कहता हूँ, जी के खसन, ये, ये तो आपको सबको पता है, अब तक के object की शकल ये देखिए है, कि object consists of properties, और properties क्या होती है, property का name होता है, property की value होती है, और एक property एक object की कोई एक characteristics को represent करती है, ठीक है, object में actions भी होते हैं, और action किस से हमेरा जाहिर करते हैं, function से जाहिर करते हैं, function लिखने का अब तक तरीका आपने क्या पढ़ा है, अच्छा, एक बात हो रहा है, object में जो कुछ भी होगा, वो होगा, वो property name और property value की form में, तो इसका मतलब है, अगर function को भी object के अंदर डालूँगा, तो उसकी भी शकल क्या होगी, property name और property value, शकल भी होगी, मिसाल के तौर पे मैं कहता हूँ, जी कि full name, तो मुझे यहां full name दुबारा लखने की दुरूट है, उपर first name और last name और लड़ी मुझूद जो है, तौबारा लखने की दुरूट है, उसको क्या कर लेंगा, ये calculate कर लेंगे, तो मैं या क्या करूँगा, अब मुझे first name और last name को मिलाना है, तो मिलेगा किसी action की base में, जब कोई action करूँगा, यानि first name को उठाऊँगा, last name को उठाऊँगा, दोनों को concatenate कर दूँगा, तो ये काम कौन करेगा, तो जब भी कोई action perform करना होगा, तो वो किस के दरीए होगा, तो मैंने कहा, जी function full name चाहिए, तो function का नाम क्या रख दूँ, full name रख दूँ, और इसके अंदर में क्या कर दूँ, log और console.log, कर क्यों हो रहा हूँ, ये बताता हूँ थोड़ी दे में, sorry, वो array आता है बटा, अच्छा, मैं कहता हूँ जी कि यहां पर मैं कर देता हूँ जी कि first name plus last name, तो क्या दो strings आपस में add हो सकती हैं, तो क्या होगा, दोनों आपस में concatenate हो जाएंगा, समझा आगे बात, तो first name और last name मिला आगे, full name मिल गया हमें, लेकिन यहां जो बात समझानी थी, वो जारा समझेगा, बात यह समझानी है, कि किसी भी object के अंदर आप दो चीज़ें होती हैं, कौन कौन सी, एक properties और दूसरा आज मैंने बताया क्या, functions हो सकते हैं, अब मुझे बताएं कि function का जो नाम होता है, वो unique होना चाहिए ना, जैसे variable का नाम unique होता है, और किसी एक function के दो नाम हो सकते हैं, आपका नाम क्या है, आपके दो नाम हो सकते हैं, नहीं हो सकते हैं, ऐसा ना कि जिए गार में मुझे कासी बोलते हैं, लाड से और बाहर वाले कासिम बोलते हैं तो ये दो नाम नहीं ना एक्चली ये तो निक नेम खुद बनाएं ना नादरा में आपकी आइडेंटिटी के नाम पे दो नाम हो सकते हैं नहीं हो सकते हैं ना तो मुझे बताएं कि ये function का जो left side पे वो property name value को represent करने के लिए होता है ना तो ये भी नाम full name है और ये भी नाम क्या है ये function का actual name है जो हम normally लिखते होते हैं अगर हम function separately लिखते और ये हमने क्योंकि अब इस function को object के अंदर लिखा है तो हमने कहा दिया object के अंदर function को लिखेंगे दो उसके लिए property name देना पड़ेगा तो इसका मतलब ये हुआ कि एक ही function को कितने नाम मिल गए है दो मिल गए है ऐसा तो possible नहीं है होना ही नहीं चाहिए ऐसा getting my point तो याद रखिए जब भी हम function को object के अंदर लिखेंगे तो हम function के keyword के साथ इसका नाम नहीं लिखेंगे हम ऐसा function बगएर नाम के लिखेंगे और जो चीज कोई बगएर नाम के होती है तो उसको क्या बोला जाता है शायरी की जबान में गम नाम शायर या बे नाम शायर सारे आशिक बैठे में माशायर ला इस उमर में ऐसी होता है ना तो ऐसे function को कहते है बटा जिसका कोई नाम नहीं होता उसे कहते है anonymous function क्या कहते है anonymous function तो anonymous का मतलब ही क्या होता है गम नाम या बे नाम ऐसा function जिसका कोई नाम नहीं होता है anonymous function यह जो function अने बिटा जिसका कोई नाम नहीं है anonymous तो फिर इसका मतलब यह है कि जब किसी function का नाम ही नहीं होगा तो call कैसे करेंगे भाई तो call करने के लिए यह नाम दे जो दिये पहले तो यहां से नाम मिटाने का मकसद यह था कि एक function के दो नाम नहीं हो सकते तो जब भी आप function को object के अंदर लिखेंगे तो आप हमेशा क्या लिखेंगे anonymous function लिखेंगे तो उस function को recall कैसे करेंगे property name से तो अब आप मुझे बताएं कि इस पूरे object में जो कुछ भी है है सब कुछ property name और value की form में लेकिन जो आखरी property है उसको देखेंगे उसकी value में क्या आगया तो अभी थोड़ी दे पहले क्या आगा दा function object नहीं है तो property name के against object नहीं आ सकता हो गया ना mix सारा कुछ ये अब बताएं आप के जिन हमें mix हो गया ये clear हो गया concept recording yes started है ये बात समझा गई है तो अब आप जब भी कभी देखेंगे object तो आपको ये समझ आने चाहिए कि object के अंदर कितनी चीज़ नहीं हो सकती है दो इसके लावा कुछ नहीं हो सकता दो ही होंगी हमेशा बस एक properties और दूसरा लेकिन function भी properties की शकल में होगा अब मुझे बताएं कि इस function की कोई भी चीज़ मुझे access करनी है तो कैसे करूँगा कैसे किसका नाम लिखूँ person लिखूँ object का नाम फिर dot अब जब गवर से सुने चले छोड़े गवर से सुनने को जब मैं property को access करता था तो मैं क्या लेकता था property का name तो person dot age का मतलब क्या है age एक property है किस object की person की अब याद रखिएगा कि जब भी मैं person के साथ function का नाम लिखूँगा तो उसको यू लिखूँगा तो इसका मतलब है जब भी किसी object का function access हो रहा होगा तो वो round brackets के साथ होगा जब उसकी साथी नार्मल प्रापटी एकसस हो रही है तो वो बगए round bracket होगा बस ये convention समझानी है बास समझागी है अब जड़ा सुने गोर से एक और बात कि कभी मुलाना साथ की कोई तक्रीर सुने ना पहले सही तमहीद बांदें गोर से सुनने ये वहला पाइंट बड़े गोर से सुनने ये काम करें ठीक है तमहीद बांदें बांदें बूली गया गोर वहला पाइंट करणा था जब भी किसी object के अंदर simple property एकसस करनी हो तो वो object name dot property name होगा आगे round brackets नहीं होगी और जब किसी object के अंदर function access करेंगे तो वो property name के साथ object के नहीं के साथ round brackets हैंगी इस property के साथ ये इसकी निशानी है जब ये function object के अंदर ना हो तो ये function कर लाएगा और जब ये object का हिस्सा हो तो ये method कर लाएगा क्या कर लाएगा समझागी बात ये वाला वारीक नुकता था कि जब ये independent अजाद function हो जैसे ये है तो ये function है method नहीं है ये क्या है क्योंकि ये object का part है या object से associated है तो जिस जिसने object oriented programming पड़ी है ना तो उसमें भी ये है कि function और method में फर्क ये है method is normally associated with an object function is not function अजाद फिर रहा होता है जी बिलकुल है बिलकुल है ठीक है अगर आप बहुत advanced JavaScript पढ़ेंगे तो आपको मिलेंगी classes तो बात समझा आगी है तो method और function में क्या फर्क है सिर्फ नामों का फर्क है बाकि अब ज़रा एक और बात सुनिएगा अगर मैं यह काम यह करूँ person.fullname तो मुझे output क्या मिलना चाहिए यह देखे ना यह आएगा इस function को call करेगा इसके against आएगा console.log में क्या करेगा firstname lastname यह नहीं मुझे क्या मिलेगा हसन और मिलना चाहिए ना function call हो रहा है ना let's see मिलेगा नहीं मिलेगा अब मिलना चाहिए मिलना चाहिए ना so let's see let's see के console में मिलेगा या नहीं मिलेगा हम क्या expect कर रहे हैं क्या मिलना चाहिए हसन और अली concatenate होके मिलना चाहिए यह मुझे बताया रहा जी uncut reference error firstname is not defined at object.fullname मुझे रहे हैं मैं तो firstname को पैचानता ही नहीं हूँ तो अगली बात यह याद रखिएगा जब भी किसी object के अंदर जो आपने function define किया है जिसको मैं method बोल रहा हूँ अगर इसके अंदर अपने ही object की कोई property access करनी होगी तो वो सीधी तरह access नहीं होगी उसके लिए आपको उंगली टेड़ी करनी पड़ेगी समझागी यह बात तो अगर मुझे इस function के अंदर रहते हुए इस object की कोई भी property access करनी है तो मैं उसके साथ एक अलग word लगाऊंगा this dot firstname अब आप गया है यह निया पंडोरा box खोल गया यह this क्या है पहले तो this को छोड़े मुझे बताएं dot के बाद क्या access करते होते हैं तो जिस word के साथ dot लगा हो वो क्या होता है object नहीं होता भई person के साथ dot लगा है तो person क्या था object था ना तो this के साथ dot लगा है तो this क्या है तो यह कौन सा बल object है याद रखियागा जिस object के अंदर रहके उस object की property अक्सेस करें तो उसके साथ क्या लगेगा? दिस लगेगा तो ये दिस रेप्रेजेंट कर रहा है इस पूरे के पूरे object को और जाहर है इस पूरे object में first name है ना, तो हम सिर्फ first name लिखने के बज़ए क्या लिखेंगे this.first name और इस की जग़ए क्या लिखेंगे और अगर आप यहां पर आएं यह बात समझा आ गई है बात समझा आ गई है बात समझा आ गई है तो आप बिलकुल जीनियस है समझा आ गई सब को? चले अब ज़रा थोड़ा सा graphics की तरफ आते हैं बहुत हो गई है हमारी कानिया शानिया object, method, array, function वगर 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 सब आगे सब अब हम जाते हैं HTML पे designer तो आप वैसे ही बहुत अच्छे है तो इस सारे को मैं comment कर देता हूँ और अब हम यहां पे आते हैं अब ही तक हमने जितने भी function लिखे थे उन functions को execute कराने के दो तरीके हमने देखे हैं पहला दरीक है कि आप अगर किसी चीज़ को direct execution करवानी हो तो function के अंदर ना लिखे हैं, वैसे ही लिख दे जब page ए fresh होगा तो वो सारा का सारा code क्या हो जाएगा directly execute हो जाएगा real time में ऐसा नहीं होता फिर हमने काया जी हमने किसी भी चीज़ को direct execute नहीं कराना हम उसे लिख के रख लें, लेकिन जब हमें चाहिए होगी उसकी functionality तब उस function को क्या कर लेंगे call कर लेंगे, वो भी आपने देख लिया लेकिन अभी तक आप ने यह नहीं देखा यार यह real time में यह कहूं use होगा मनलत इतना ही फ़र्क पड़ा ना कि पहले हम इसी तरह लिख देदे थे execute होगा, अब इस तरह लिख के call कर देदे तो फिर भी तो वही काम हो रहा है, call भी कर दे तो page load on a way, call होगा और execute हो जाएगा अब हम यह करते हैं कि जैसे आप किसी drop down पे click करते हैं किसी pop up को open करते हैं किसी slider को चलाते हैं, किसी timer को चलाते हैं, तो यह सारी चीज़ें, अब कहानियां शुरू होने लगी हैं, लेकिन यह आज की कहानी समझने के लिए, पिछले सारे lectures की आपको depth understanding होनी चाहिए, ready हैं? चले, so मेरा बिलकुल basic सा काम क्या है, पहला, कि मैं यहाँ पे एक button बना रहा हूँ, that's absolute basic और इसे मैं कहता हूँ, जी test तो मैं यहाँ पे click करूँ तो मैं चाहता हूँ, इसके click पर कुई काम हो जाए, इसके click पर कुछ show हो जाए, कुछ hide हो जाए, कुछ alert आ जाए, कुछ prompt आ जाए, कुछ ना कुछ हो जाए, लेकिन वो हो, पहले तो क्या हो जादा पेज refresh होने पे, अब मैं उस functionality को link कर रहा हूँ, किसके साथ, UI के साथ, button के साथ link कर रहा हूँ, कि यहर वैसे कुछ ना हो, जब तक मैं इस button पर click करूँ, कुछ ना करो, जब मैं इस button पर click करूँ, तो फिर कुछ करो, इसके लिए, हाँ, function call करो, इसके लिए जाए पहली बात सुन ले, JavaScript is event-driven programming, I repeat, JavaScript is an event-driven programming, event-driven क्या होता है? उससे पहले आप समझें कि event क्या होता है? आप web page पे जो भी हरकत करते हैं, ना, उनको हम क्या ब магने क्या है, event बोलते हैं, मिसाल के तोर पे आप क्या क्या हरकत कर सकते हैं? आप right click कर सकते हैं, आप left click कर सकते हैं, आप माउस को मूव कर सकते हैं, आप माउस को ड्राइग कर सकते हैं, आप माउस को ड्रॉप कर सकते हैं, आप माउस को स्क्रॉल अप कर सकते हैं, आप माउस को स्क्रॉल डाउन कर सकते हैं, तो यह तो सारी अरकते किस से कर सकते हैं, तो इनको हम क्या कहेंगे, माउ की मज़़ से करते हैं या किसी और तरीके से करते हैं तो उस activity को हम क्या बोलेंगे यह क्या है ? एक event है, क्या है ? तो अगर मैंने mouse के साथ event परफॉर्म किया तो यह क्या बोलेंगे ? mouse event है अगर मैंने keyboard से key press की है और वहां पर कोई काम हो गया ? तो यह कौन सा event है ? key press की तो की रिलीज की तो की रिलीज ये कोर इवेंट है बात समय जागी तो इसका बात कीबोर्ड इवेंट्स भी होते है माउस इवेंट्स भी होते है फिर फॉर्म इवेंट्स भी होते है फिर लोड इवेंट्स भी होते है बहुत सार इवेंट्स होते है ठीक है, क्योंकि आज इसने miss किया उसको JavaScript नहीं समझा नहीं, trust me, तो जो भी आप activity करते हैं, page पे जो भी action करते हैं, उसमें क्या बोलते हैं, एक event है, अब JavaScript को इस nature की वज़ा से कहते है, event-driven programming language, यह पूरी programming language ऐसे design हुई भी है, जो क्या करती है, सिरफ events को respond करती है, क्या करती है अब ज़रा दो बाते हैं, events के बारे में, पहली बात यह है, ज़रा यह देखें, यह मैंने click किया, तो click का event perform किया, proper terminology में बोलो, तो उस event के against, एक action fire हुआ, और drop down open हो गया, मैंने दोबारा click किया, तो एक और action trigger हुआ, इसका मतलब कहना है, यह है कि जब मैं कोई event perform करता हूँ इसका मतलब है कि पीछे कोई ना कोई ऐसी चीज बैठी विया जो मेरे event को listen कर रही होती है, जो मुसलसल क्या कर रही होती है event को, listen कर रही होती है, जो ही में event occur होता है, यह कोई भी event occur करता है, तो वो listener, event listener क्या करता है, फॉरन से activate होता है, और फॉरन से वो function call कर देता है, जो और तीसरा, event listen करने के बाद, कोई action perform कर देना, तो तीन काम करने हमें, event occur हुआ, वो तो occur हो रहा है बटा, ये बटन पर event occur हो रहा है, बार बार हो रहा है, लेकिन अभी कुछ काम क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि इसके पीछे listener नहीं है, समझ आई बात? तो event listener, या उसको बाद वकाद हम कहेंगे event handler, तो अभी मुझे कोई बता सकता है, मेरी अभी तक की दी गई मालूमात के मताबक, कौन-कौन से events है, नाम बता सकता है कोई, कासिम? click, double click, on mouse over, यानि किसी भी particular चीज़ के उपर mouse को ले के जाना, इसको हम क्या कहते है, mouse over, वापस हटा ले तो इसे क्या कहते है, mouse leave, इदर सुने ज़रा गौर से सुने या बतें, थोड़ी दिर में गप्शाप रोक ले, नमबर एक, event का नाम क्या है? click, दूसरे event का नाम क्या है? double click, तीसरे event का क्या हो नाम है? mouse over, चोथरे event का क्या है? mouse leave, पाँचवे event का नाम क्या है? double click हो गया न, scroll up, scroll down, तो ये पाँच-छे event तो मैंने वैसे ही गना दिये, इन सब event के नामों के start में on लगा जए, on, on, तो click क् जाएगा? On Click. Double Click क्या बन जाएगा? On Double Click. Mouse Over क्या बन जाएगा? Very Good. Mouse Leave क्या बन जाएगा? समझागी बात? तो जितने भी Events हैं, उन सब का भी JavaScript को पहले से पता है? और जितने भी Event Handlers हैं, उन सब का भी JavaScript को पहले से पता है? Event है Click, तो इसका Event Handler कौन से है? On Click. Event है Double Click, तो इसका Handler कौन है? Event है Mouse Over, तो इसका Handler मुश्किल है? Simple सी Philosophy है. तो सारे के सारे Events का भी JavaScript को पता है? और सारे सारे Handlers के भी पता है. Let's see अब. मैंने का जी कि जब इस बटन पे Click हो, तो इसके साथ एक Listener लगा दो. Listener होगा क्या? तो ये बटन आप किसको सुनेगा? Click को Listen. यानि ये Click को Listen करता रहेगा. जो ही एक Click होगा, तो ये क्या करेगा? सिर्फ उस Click को पकड़ेगा और Right Side पे जो भी Function होगा उसको Call कर देगा. मैं Right Side पे लिखता हूँ जिस सिर्फ Alert. ये Function Call है ना, Alert आपको बताया था? अब आप जाएं और इसको Refresh करें, कुछ भी नहीं हो रहा. लेकिन बटन को जो ही मैं Click करूँगा, तो इसका मतलब है, अब मैं आहिस्ता आहिस्ता क्या कर चुका हूँ? चीजों को Control में ला रहा हूँ, कि बजाए इसके की पेज में वो खुद बखुद एक्जीक्यूट हो जाएं, मैं उनको Associate कर रहा हूँ किसी भी UI के Element के साथ, कि जब मैं Click करूँ तब ये काम करो, Otherwise ये काम ना करो. अब जरा गवर से सुनिएगा. ये Alert Built-in Function है या User-Defined Function है? Built-in है. तो क्या जब Built-in Call कर सकता हूँ, तो यहां मैं User-Defined Function कॉल नहीं कर सकता हूँ? कर सकता हूँ, तो User-Defined Function कॉल तब होता है जब पहले कहीं? Define हुआ हूँ. तो हम जाके पहले Define ना कर लें Function एक अपना, छोटा सा. तो Function डिफाइन करने के लिए क्लिए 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 टेस्ट? बनाया रहा हूँ, लेकिन मैं दुबारा से बना रहूँ हूँ. उसको किसी और मकस्व के लिए उसकर लेंगे. डिस्प्ले मैसेज नाम दे दें, ठीक है? और जब यह डिस्प्ले मैसेज हो, ठीक है? अब जड़ा गौर से सुनें. पेज रिफ्रेश नहीं किया, यह पिछला वाला चला रहा है, ठीक है? नहीं, पिछला वाला नहीं चला रहा है. क्या हुआ है? कि मैंने यह सिर्फ function डिफाइन किया है. call फिर भी वह यह alert ही कर रहा हूँ. तो इसका मतलब है, function को call करने का तरीका क्या है? डिस्प्लेइ. call करने का यह तरीका है, ना? तो यह function मैंने यहां define किया, इन दोनों का नाम सेम होना जाएए. function call के वक्त और function definition के वक्त. अब आप यहां पे आएं. जितनी दफा़ कॉल करेंगे, यह उतनी दफा़ एक्जेक्यूट होगा. अभी alert में ना? आइस्ता इस्ता आ रहा हूँ कि हमें बापे सुदर भी लाना है इसको. आइस्ता इस्ता आ रहा है, मैं flow समझा रहा हूँ कि flow समझा आ गया? कि पहले स्टब पे आपने किसी function की call को किसी UI element के साथ associate कर दिये. अब वो जो UI element यानि button है, it will keep on listening. कि अरके click हो तो नहीं गया? जो ही click होगा, वो फॉरण अपना काम दिखा देगा. तो on click क्या हुआ, event handler या event listener. अच्छा, मुझे एक बात बता दें मेरी मालूमात के लिए. ये console log क्या है? मैं ये नहीं पूछता करता क्या है, use क्यों करते हैं? मैं पूछ रहा हूँ, ये है क्या console log? explain it. जिन्दावाद, क्या बात है यार, ये console है. जी, ठेरे जरा, ठेरे जरा, आपकी तरफ में आता हूँ, क्योंकि आपकी तरफ में कान खेंच सकता हूँ, जरा, पहले आउनलाइन वालों के खेंच लिए. जी, आउनलाइन में कोई बताएगा, console log क्या बला है? अभी सोच लें आप इतनी देर में. online? console log क्या है? सर, message इस्प्ले करता है, देखता है, सी आउट होता है, इसके अंदर, सी टेस्प्ले के अंदर. ने, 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 बिटा, आप ठीक हैं, मैं ये नहीं पूछ रहा है, ये जवाब यहां भी दिया एक बंदे ने. मैं ये नहीं पूछ रहा है, क्या करता है, मैं ये पूछ रहा हूँ, ये क्या बला है? सर, ये function है, अच्छे, ये function है, फिर जड़ा देखें गोर से, नवाल ज़रा गोर से देखें. सर, object ते console is, इसके अंदर log function है, that's it, this is what I wanted. हाँ, उने तुसी दसो, ओ भाई, अभी नहीं बताया, कि जिस चीज़ के साथ dot लगा हो, वो object होता है, और object के आगे, दो मेंसे एक चीज़ हो सकती है, यानि dot के बाद दो मेंसे एक चीज़ हो सकती है, या वो क्या होगा? property होगी, या वो क्या होगा? अच्छा, object के अंदर function होता है, method, मतलब है function ही लेकिन इसका नाम change हो जाता है, तो console log क्या हुआ, नवाल got the correct answer, console object है, और log क्या है, उसका method है, अब मुझे बताएं, console user defined object है, built-in है, तो उसके अंदर जो log है, वो user defined function है, ये method है, वो कह रहा है, हाँ, क्यों भी, log मैंने लिख log का function है, वो जब object बिल्ड है, तो ये समझाना चाहरा हूँ कि जो चीज मैंने आपको समझाई है, जावा स्क्रिप्ट खुद जो काम करता है, पूरा का पूरा जावा स्क्रिप्ट वो इसी principle पर काम करता है, कि अब मैं एक और line लिखता हूँ जिसके बारे में आपको कुछ पता नहीं है, सिर्फ आप इसकी शकल देख के मुझे बताएं ये क्या है, इस शकल देख के मुझे बताएं क्या है, ये वैलिड जावा स्क्रिप्ट की statement है, लेकिन इस statement को explain करें क्या है, क्या, क्या, क्या built-in object है, हाँ, document क्या है, एक object है, आपको कैसे बता लगा, हमने बहुत आगया है, इसलिए वो object है, बिटर जी, simple सी निशानी में आपको बताएं कि जब भी, किसी भी word के साथ, dot operator के साथ, कोई चीज एक्सेस हो रही हो, तो dot से पहले बाला confirm है क्या object होता है, अल्ला दी कस में object होता है, कसम चुआलो, जेडी मर्जी मेरे गलू object होता है, य यह क्यों नहीं समझा रही है आपको बात, यार, अच्छे, वो क्यों object होता है, भाई जार, उसके साथ dot लगावा है, यार, एडी, निकी जी निशानी, उसके आगे दो में से एक हो सकता कुछ, तो आगे आप write क्या है, method है, simple, और अगर मैं simply यह लिख दूँ, तो यह क्या ह है, यह function हो गए, ओ भाई, document object है और उसके आगे लिखावा क्या है, प्रापर्टी, वाई यह नोट, मैं इतनी तमहीद पूरा हफता लगाया बांदने को, इसलिए कि जब मैं, बहुत सारी चीज़ें built-in यूज़ होती है, अच्छा आप ज़रा गौर से सुनिए, method बन अच्छा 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 अब मैं ज़रा एक और चीज़ लिखने लगाँ, document, अब आपने नहीं बताना, online वाले पहले बताएंगे, get element by id, यह मुझे बताएंगा मेरे बेटा, यहां कौन है, यह अरीबा है, अरीबा फैसल बेटा, यह बताएंगे, यह मैंने क्या लिख अरीबा अगर मुझे सुन सकती है और आपका माइक ठीक है तो आप प्लीज बोलें, शायद उनके माइक में कोई इशू है या पता नहीं, इशू क्रिएट कर दिया है उन्होंने खुदी, हसन अली है, हसन यहां से गाई भी हो गया, सुभानला, फैजी खान है, फैजी खान आज सारों के माइक खराब होने, अल्ला के फदल अगरम से हो जाइफा है, चले जी मर्जी आपकी जवाब नहीं देते है, जी बटा आप बोल दे, चले, नवाल आप बोल दे, आपका माइक ठीक है, अभी थोड़ी दिर पहले चाक हुआ था, बाके ता, बाके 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 यह एक element ID है, इसके आपके round brackets नहीं है तो यह property होगी, और अगर round bracket डाल दो तो क्या होगा? तो function हो जाएगा, वेरी नाइस, वेरी नाइस, वेरी नाइस, और इस function को method होगा, जब object के साथ function associate हो जाए न, तो वो method हो जाता है, otherwise function हो जाता है, independent हो बारल, it doesn't make difference, आप function method दोनों alternate use कर सकते हैं, लेकिन एक caution जहन में रखियागा, यह थोड़ा सा delicate सा फर्क भी है, जी अब दरा physical आप बताएं जी, क्या है यह, कासिम, तो क्या यह, यूजर डिफाइंड अबजेक्ट है, यूजर डिफाइंड है, मैंने कहा डिफाइंड किया यह अबजेक्ट, जरा दिमाग खौल के बैट हो न, दिमाग की बती दरा खौल के बैट हो, जी हुजूर, get element by id क्या है, यह function है, built-in है, यह, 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 इस से असान करके, अगर कोई पढ़ाएं न, दुनिया में आप, तो मुझे आकर बता दीजेगा, मैं भी जाकर उस क्लास में बैट हूँगा, पता नहीं, मैं बड़ी बात कर रहा हूँ, यह, मुनासर बात कर रहा हूँ, अगर इस से भी कि यह सारी मिसालें दे कि क्यों यह आप जवाब दे रहें, इसका पता है, एक ही इसका वो है, मुझे ड़, कि आप मैंसे किसी बंदे ने जहमत ही नहीं की पिछले काम को कुरेदने की, खोलने की, जबकि मैं बार-बार बता चुका हूँ कि आपकी जावास की पूरी की पू कर रहे हैं, मुझे नहीं पता, बाहरल, चलें, मर्जी स्वाडी भई, यह कंसोल लॉग, आपको पता है यार, यह built-in object है, और इसके अंदर जो method है, वो भी क्या है, built-in है, document built-in object है, उसके अंदर जो भी methods है, वो क्या है, सारे के सारे, built-in है, तो अब इस तरह हम call कर सकते है अच्छा, नॉर्मली, मैं अब एक और काम करता हूँ, मेरे पास एक paragraph है अब, और इस paragraph में मैंने लिखा जी, text, some simple text, ठीक है, सो मुझे सिर्फ एक मिनट दीजेगा, प्लीज, अब मैंने एक paragraph भी लिख लिए, ठीक है, और आज से आपकी बटा, ये daily जो अगली 4-5-6 classes होंगी न, उसमें यह हम UI के साथ interact करेंगे, अब हम वो console, console का जान छोड़ देंगे पीछा, अब ज़र ये देखें, कि ये मेरे पास paragraph है और ये मेरे पास button है, अब मैं ये चाहता कि बटन के click पे, console पे कुछ ना आए, बलके button के click पे ये text कहा आजाए, इधर ही आजाए, समझागी ये बात, इधर से मतलब इधर, इधर paragraph है, जो मैंने highlight किया हुए, कि मैं button पे click करूँ, तो ये जो message इधर आ रहा है, वो इधर आजाए, console पे ना आए, सारा कुछ कहा आजा यू आई पे आजाए, exactly, इसके लिए मेरे पास दो steps है, step number one ये है, कि पहले तो आप ये देखें कि आपके पास एक चीज होती है, एक term होती है, JavaScript में, जिसे हम कहते है, DOM, JavaScript में ये term बड़ी famous है, DOM का मतलब बता है, document object model, ठीक, document object model क्या होता है, पहली बात तो आपको document का पता ह ये, viewport और document में फर्क या है, कि आपका ये जितना भी आपका web का design यहां, डिस्पले होता है, जिस एरिये में, ये सारा का सारा का है, document है, viewport भी होता है, लेकर scroll भी आजाए, बीच में तो वो उपर से निचे तक सारा का सारा का होता है, document होता है, document आपको बता लाग क्या होत तो आपके पूरे के पूरे वेब पेज पे जो कुछ भी हुता है, browser उन सब को क्या बना देता है, object बना देता है, browser उन सब को क्या बना देता है, इसका मतलब है buton bý object, p bý object, ul bý object, lib object, तो browser सारे के सारे टैक्स को किस में convert कर देते हैं, तो DOM में से document object समझ आ गया, अब यब ये पूरे के पूरे HTML के Tags Object में Convert हो जाते हैं तो Tags तो Parent Child Hierarchy Form में है न तो जो Objects हैं वो भी उसी Hierarchy में आएंगे एक Object Parent होगा, दूसरा उसका Child होगा, तूसरा उसका Child होगा तो ये एक Model बन जाएगा Model कहते हैं मतलब एक नमूने को, एक नकशे को तो ये पूरा का पूरा एक नकशा बन जाएगा Objects का और वो Object कौन कौन से होगा, जो कुछ आपका HTML Tags में होगा ब्राउजर उन सब को किसमें Convert कर देगा खुदी खुदी, खाम खाम है, आपने कुछ नी करना आपका कख नी जाना सिवाए इसके कि आपने यह जी जाद रखनी है कि यारे कर देगा तो उस पूरे नमूने को हम क्या कहेंगे Document Object Model क्या कहेंगे अब मुझे बताएं, Object में क्या क्या होता है कौन कौन सी Method तो इसका मतलब यह है कि जब Browser सारे HTML के Tags को Objects में बदल देगा तो हर Object की Properties भी होंगी और हर Object के और वो हम नहीं लिखेंगे क्योंकि Object किसने बनाए है तो Properties और Method भी कौन बनागे देगा हमें सिर्फ पता होना चाहिए बात समझा गई है अच्छा इस Dom को जब आप देखना चाहें तो यह शकल में दिखने में कैसे लगेगा आप Google पे जाकर लिखें इसकी कोई Photo देख लें अच्छी सी तो आपको बिलकुल कानी समझा जाएगी के भाई यह यूं होता है कोई एक Diagram देख ले यह देख ले उसका चिल्डन कौन है अच्छा आपने इदर रूट लिखा वा देखा है बाराल चलें यू समझ लें कि इसके उपर भी Parent Document है ठीक है तो HTML के दो चिल्डन है आपको पता है Head, Body इनको क्या बोलते हैं सारों को HTML में जिसको Tag बोलते हैं जावा स्क्रिप्ट के जुबान में उनको हम क्या बोलेंगे Elements बोलेंगे नाम चेंज है बस समझ आगी बात तो Document के अंदर HTML Root Element है उसके दो Immediate Child यह चिल्डन है एक Head Element दूसरा Body Tag क्यो नहीं कहा चुक्कि जावा स्क्रिप्ट में जावा स्क्रिप्ट में आपको पता है पूरी की पूरी वेबसाइट बाडी में ही बनती है तो वो सारे के सारे चिल्डन क्या Object बन जाते हैं तो Yes बन जाते है आपने थोड़ी बनाने हैं ना कोई आपका खर्चा होना है ना आपकी जेव से कोई जाना है तो आप कहे देंए Yes ब्राउजर उनको रेंडर करें ब्राउजर बना देगा उनको ठीक है तो आपको पता है कि यह डेव और एंकर इसने जाहरत दो तीन उनकी शो करने थे ना जिस्ट दिखाने के लिए जितने हैं भी येस हमने सिर्फ उन अबजेक्ट्स को कॉल करना है उनको यूज करना है ज्यादा दर अबजेक्स बने होंगे हमें बहुत कम ऐसा होगा कि तो खुद बनाना होगा लेकिन खुद object बनाना क्यों बताया है ताके भाई जब आप खुद object बनाके देख लेंगे तो फिर आपको बताज़ लेगा अच्छा ये वही है इसकी शकल वही है देखा भाई यार पहले इसके अंदर दो ही चीज़ी होगी अगर round bracket के साथ है तो object का क्या होगा method होगा और अगर round bracket के बगार है तो क्या होगा property बताज़ तो अगर मैं ये समझाए बगार ये समझाता object, property बताज़ आपके देख आपके देख एक की बलाए पहले ही सिर तो 6 फुट उते गुजर रहे हैं तो 12 फुट उते जावे यार मजाग कर रहो मेरी बात बुड़ा नहीं मानना लेकिन वाकिए आप lazy हैं पढ़ते नहीं आप मजाग तो मजाग अब इसी तरह ये grow करते जाएंगे और head में भी कुछ elements होते है में title होता है, meta होता है, link होता है और वगरा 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 तो ये basically इसको हम क्या कहते है DOM, DOM का मतलब document के अंदर सारे के सारे objects जो browser ने खुद convert की होते हैं वो सारे के सारे parent child एक नमूने के शकल में होते हैं, एक map की शकल में होते हैं और इसको हम model बोल रहे होते हैं और इस complete तीनों चीज़ों को हम कहते है, DOM, document object model clear होगी बात, आप जरा वापस आएं और इन DOM को access करके देगे अब सवाल यह है, कि जब मैंने कहा कि browser सारे HTML के tags को object बना देता है तो इसका मतलब यहाँ button भी object है, पी भी object है, अभी तो हैं ही दो, तो दोनों क्या है मतलब जब browser, web, javascript के context में बात करेंगे तो दोनों क्या है इसका मतलब यह है, कि मुझे इन objects को छेडने के लिए पहले इन तक पहुँचना जरूरी है यहनि मैं क्या चाहरा हूँ, मैं P का जो content है, some sample text इसको replace करना चाहरा हूँ with this content तो पहला काम क्या करूँगा, मैं इस element तक approach करूँगा इस element तक पहुचूँगा यह element किस के अंदर है, P किस के अंदर है P body के अंदर है, body किस के अंदर है HTML के अंदर है HTML किसे अंदर है document के अंदर तो यूं समझें कि ultimately कुछ भी है सब कुछ document के अंदर ही समझाई यह बात याद रखेगा सिरफ और अब अगर मैं किसी भी element को ID दे सकता हूँ ने यह तो आपको पहले से पता है इसको मैं देता हूँ जी ID देता हूँ P तो JavaScript में रहते हुए JavaScript में रहते हुए HTML का कोई भी element get करना हो तो उसके लिए क्या करते हैं पहले आप document लिखते हैं यह निए document तक पहुँचते हैं क्योंकि document के अंदर ही है सब कुछ उससे बाहर फिर हम कहते हैं जी dot get element by ID object है तो जब आप object नहीं method है तो method action होता है method action होता है इसका मतलब यह get element by ID क्या करेगा किसी चीज़ को get करेगा किस की base पे करेगा get ID की base पे तो यह PID है यह नहीं है इदर देख लिए मैंने PID दिए तो मैंने क्या कहा है document में जाओ और एक element को get करो जिसकी ID क्या है यहीर किसले। जिस element की ID देंगे यह ias element को get करके लिए आईगा दे सकते हैं हर tag को ID दे सकते हैं जिस तरह हर tag को class दे सकते हैं जिस तरह हर tag को ID दे सकते हैं yes id unique होती है class multiple elements को तेले हैं यहां तसमझ आगी बात अब जरह मैं इसको log करके देखता हूँ, यह क्या देगा मुझे? समझागे बात? तो इसने क्या किया? डॉक्यूमेंट में गया एक element को उसके id की base पे जिसके id क्या थी? पी थी, उसको get किया और उसको क्या कर दे? यह console log कर देखता है अब जो मर्जी करें, आगे जो मर्जी करें पहला काम क्या था? उसको select करना पहला काम क्या था? उसको select हो गया? अब इसके साथ जो मर्जी कहानी करना यह कर रहे मैं क्या कहानी करना चाहता हूँ? मैं सबसे पहले एक छोटी सी अच्छा यह मुझे बताएं क्योंकि मैंने लिखा एक उसने नहीं लिखा सिर्फ दिखाने के लिए कि यह सेलेक्ट करता है अदर वाइस आप करते हैं यह आप सर जूट बोले तुस्य थाबत करो ज़रा कंसोल सेलेक्ट करता है यह नहीं करता है तो यह थाबत करने के लिए getElementById क्या करता है जिसElement की ID हो उसको सलेक्ट कर लेता है अब मुझे यह बताएं कि यह return क्या करेगा अच्छा यह return क्या करेगा बई return वो होता है जो वो हमें वापस दे रहा होता है अब यह आपके समने चलाया था अब यह आपके समने चलाया था एरर दिया था उसने तो यह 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 दे देगा console में चो करेगा सभी यह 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 निकरो एक तू एक वड़ा तुके बादे हाँ जी जी आनलाइन में कोई बता दे यह document.getElementById क्या रिटन करेगा मुझे अब यह क्लिक वाली कारणी तो है यह नहीं है वो तो उपर है न में डिस्प्लेइ खामखा हो जाएगा कुछ भी नहीं होगा भई इसको जिन चड़े हैं जावास कि खुदी समझा है सारा कुछ कुछ भी नहीं हो रहा ओ भाई मुझे यह बताएं पी क्या है लो जी पी क्या है पैड़ा क्राम पी आईडी है अजब यार कस मैं सब्सक्राइब तैही करके तुझी ओ ठोड़ बटन को यार मैं जो भूल मश्विदे नहीं देना मैं पूछ रहा हूं कि यह वाली जो लाइन है यह मुझे क्या रिटन करेगी भाई मेरी बात सुरें मैंने आपको कहा है कि जब ब्राउजर में HTML रेंडर होगा तो ब्राउजर सारे के सारे HTML के टैग्स को किसमें करदेगा अब मैंने document.getElementById किया तो मुझे क्या रिटन हुआ पी तो पी क्या बना नहीं ठीक है अब जरह कोई बात सुनिएगा मैंने इसको कर दिया जी let a equals to this या let p कर दे अब पी में क्या पड़ा हुआ object नी पड़ा भाए सीधी सीधी बात है मैं आप वोकिदे दरवाजे पर दूद वाला आया मैं बरतन लेकर उठा कि देच्की लेकर दूद लेने मैं दूद लेकर अंदर आया अम्मी ने पूछा कि देचकी में क्या है, मैंने का जी दूद है, मैंने दूद अंदर जा के गलास में टेल दिया, अम्मी ने का जी गलास में क्या है, मैं को पता नहीं, वह भाई वही दूद है जो देचकी में आया था, गलास में डाल दिया, तो यही काम है न, इसने क्या ल फड़ जाओगी यह बत? तो अब जरा सुनिएगा कि इस के साथ यानि डॉम का कोई भी आपजेक्ट है, उस सब के साथ एक प्रापटी लाजमी आती है और होई है स्टाइल की प्रापटी वो कौन सी प्रापटी है? जब हम किसी भी आपजेक्ट के साथ dot style की प्रापटी लिखते हैं तो css की सारी प्रापटी जिदर आ जाती है इसके अंदर तो अगर मैं यह लिखो dot color equals to red इसका मतलब यह हुआ कि p एक आपजेक्ट था उसके अंदर style की एक प्रापटी थी style की प्रापटी के अंदर yes css javascript में ही करेंगे और यह जितने भी drop down हो रहे हैं pop up हो रहे होते हैं slide move हो रहे होते हैं css ही change हो रही होती है javascript के अंदर अब ज़रा गोर से देखिए कि इस से भी interesting aspect अभी तो यह बगएर click के हो रहा है न मैं सारे काम को उठा के cut करूँगा और यहां अंदर कर दूँगा अब यह उस वक्त तक red color change नहीं होगा जब तक मैं क्या करूँगा not only this दो मिनट है अब मैं चाहता हूँ button के click पे यह paragraph गाय भी हो जाए अगर आप सिर्फ एक concept समझ चुके न तो आप यूं समझें कि JavaScript का एक बहुत बड़ा हिस्सा समझ चुके हैं अब ज़रा गौर से देखेगा मैं चाहता हूँ अब आप समझें कि suppose करें कि यह paragraph नहीं है यह drop down menu है तो आपने सिर्फ क्या करना है dot display display की property पढ़ी भी है न css में पढ़ी भी है न dot display none होगी गायब now अब मुझे यह बताएं कि मैं इस minimize के button पर click कर रहा हूँ तो यह क्या हो रहा होगा कोई नो कोई css का style ही चेंज हो रहा होगा या वो अगर नहीं तो यह तो लाजमी कोई नो कोई css ही चेंज हो रहा होगा अभी by default किया display none ना इस पर click कर तो क्या हो जाएगा block वापस click कर तो क्या हो जाएगा मुझे ले इस तरह की चीज़ें बना के दिखाऊंगा तरह पहली यह चीज़ समझ आगी है अब आप इस paragraph को छोड़ें और आप इसको कह दें जी यहां पर कोई एक div बना ले छोड़ें नहीं इसको भी रहने दें div बना ले और इस div को दे दें आप id और इसको test div कह दें या इसको कह दें box और इस box को आप कुछ css के styles भी दे दें that is gonna be मैं आपको इसका जवाब देता हूँ javascript में style नहीं देते javascript में सिर्फ styles को dynamically change करते है जो style है वो हमेशा css में ही रहेगा अब ज़रा देखेगा जो starting के styles है वो मैं किसमें दूँगा css में लेकिन javascript में सिर्फ वो style दूँगा जो button के click पे change करना है मिसाल देता हूँ आपको clear हो जाएगा ठीक है width 300 pixels height 700 pixels bgc अब ज़रा देखना बिटा यह है css की file link भी करनी होती है normal css as it is रहेगी जैसे पने पहले की वी है अब मैं इसको क्या करना जाता हूँ गाइब करना जाता हूँ बैं दो button बनाता हूँ एक show के लिए और एक height के लिए तो यह यहां पे दो अलग से बटा रहता हूँ ठीक है function बनाएंगे अभी उसको नाम भी यही दे देंगे ठीक है अभी बनाया नहीं है यह user defined functions है ठीक है तो show hide के दो functions भी यहां बनाने पड़ेंगे हमें पहला काम हमें क्या करना होगा वो div जो है जिसकी id box है उसको get करना पड़ेगा तो मैं क्या करूँगा let box equals to document.get element by id box फिर क्या करूँगा box एक object है object है dot इसमें style की property available है dot इसकी display की property क्या है show है तो show कैसे होगा block अगर वो already block है तो उसे छेड़े गई नहीं अगर block नहीं है उसे block कर देगा और hide में यही काम होगा बागी सब कुछ सिर्फ यहां क्या हो जाएगा उसी box को get करें और इसको display को क्या कर दे नहीं कर दे now let's see show पहले ही show था hide show hide show hide show hide show यह dom इसलिए के यह block level element है ना तो block level element dom को क्या करेगा अपने से नीचे देखर देगा जब यह खतम हो गया तो button in line element है ना यह सवाल पूछना राज़ी गयव नहीं हो रहा नीचे जा रहा है यह लिए खतम कर देते हैं ठीक है जो चीज़ें आपने पड़ ली है वो as it is रहेंगी यह उनकी उपर edition है आज जावास्क्रिप्ट का थोड़ा सा sense समझ आया आपको कि वो जो पिछले पूरे हफ़ते में यह काणियां करते रहें टॉगल कर सकते हैं if else नहीं पढ़ा न हमने अपने अंदर जागे हम condition चेक कर सकते हैं if already block है तो display कर दो और अगर sorry block है तो none कर दो none नहीं तो display कर दो if else के condition लगेगी अंदर एक ही function बनाना पुड़ेगा toggle ना मुगा उसका आज तो आपकी एक किरन नजर आई होगी हाँ यार एक काम दिशा है पिछले पूरे हफता सोच में गुदर गया है यार यह जो सर पढ़ा रहे हैं दुमागी खराब हो रहा पता नहीं लग रहा है यूज के तर होगी आज पता लग रहा है कहा यूज होगी इसको इस्तमाल करेंगे हम बहुत अच्छी चीज़ें भी बनाएंगे ठीक है सो यहां तक अगर किसे का सवाल है तो पूछ लें आनलाइन भी